हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 20 फरवरी। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 20 फरवरी 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो में आपको बता दूं कि एक मिनट में हम लोग रिवीजन करेंगे कल के क्वेश्चंस का, उसके बाद टॉप 10 करंट अफेयर आज का देखेंगे डिटेल में, और साथ ही साथ हम लोग आज के टॉप 10 स्टैटिक gk के प्रश्नों को भी देखेंगे और अंतिम सेगमेंट होगा हमारा आज का सवाल। चलिए तो शुरू करते हैं सबसे पहले रिवीजन से। कल का क्विकली रिवीजन करते हैं। Lieutenant general M B Suchindra Kumar ये भारतीय थल सेना के नए उप प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी वर्चुअली राजस्थान में जल जन अभियान का उद्घाटन किया है। और अभी इसरो ने दुनिया का पहला क्लाउड निर्मित प्रदर्शन उपग्रह जेनस वन का सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। मॉर्गन स्टैनली ने यह बताया है कि भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 2024 में 6.2% की दर से बढ़ेगी। और OECD की सेवा व्यापार प्रतिबंध सूचकांक में भारत है सैंतालीसवें स्थान पर। वहीं भारत और जापान के बीच में धर्म गार्जियन का चौथा संस्करण अभी शुरू हुआ है। और अभी हाल ही में 2019, 2020 और 2021 के लिए टोटल 102 कलाकारों को उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये 40 वर्ष से कम उम्र के युवाओं को दिया जाता है उनके साहित्यिक योगदान के लिए। यूट्यूब के नए सीईओ होंगे नील मोहन, भारतीय मूल के हैं। और अभी राष्ट्रीय स्तर के हैकाथन कवच 2023 का शुभारंभ किया गया है बीपीआरडी, आईसीसीसीसी और एआईसीटीई के द्वारा। भारत की पहली फ्रोजन लेक मैराथन की मेजबानी लद्दाख में की जाएगी। ये दुनिया में सबसे अधिक ऊंचाई पर होने वाली मैराथन होगी। ये टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो में जो हमने रिवीजन किया है। अब aaj ki current affairs देखिए। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में झींगा मेला आयोजित हुआ? तो दोस्तों झींगा मेला ये पंजाब में शुरू हुआ है। पंजाब में ये धूमधाम से मनाया जा रहा है। वहां पर झींगा मछली जो होती है ना, श्रिम्प जो होता है, श्रिम्प के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए झींगा मछली के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए तो 17 फरवरी से शुरू हुआ मुक्तसर जिले के एनाखेड़ा गांव में झींगा मेला। ठीक है, तो झींगा पालन, देखो झींगा ना एक मछली का टाइप होता है, प्रजाति होती है कह सकते हैं हम लोग। और इसके लिए एक गुलाबी क्रांति भी शुरू की गई थी। गुलाबी क्रांति का संबंध दोस्तों प्याज और झींगा मछली के उत्पादन से है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, मैंने आपको जो क्रांतियां बताई थी उसमें ये बताया हुआ था, कवर कराया था। तो प्याज और झींगा मछली दोनों का उत्पादन का संबंध जो है गुलाबी क्रांति से होता है। भारत विश्व का सबसे बड़ा झींगा मछली उत्पादक देश भी है। और इसी तर्ज में 2016-17 में यहाँ पर वहाँ की सरकार के द्वारा झींगा मछली के जो उत्पादन करने वाले किसान हैं उनको प्रोत्साहित करने के लिए इसकी खेती भी कराई जानी शुरू हुई थी ऑफिशियल तरीके से। तो अभी पंजाब में पहला राज्य स्तरीय झींगा मेला भी आयोजित किया गया है, जिससे और ज्यादा अवेयरनेस फैल सके।
पंजाब की बात आई है तो पंजाब देखेंगे आप मैप में, यहाँ पर है। चंडीगढ़ राजधानी है, सीएम है भगवंत मान आम आदमी पार्टी से, बनवारी लाल पुरोहित जी यहाँ के गवर्नर हैं। और यहाँ पर अगर नेशनल पार्क की बात करें तो हरिके वन्यजीव अभ्यारण्य बड़ा पूछा जाता है, झज्जर बछौली राष्ट्रीय उद्यान है, वीर मोती बाग है वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है। इसके अलावा लोक नृत्य में भांगड़ा, धूमल और गिद्धा, ये तीनों का तीनों इंपॉर्टेंट है। गिद्धा तो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ये याद रखिएगा। पंजाब अपना बॉर्डर हिमाचल प्रदेश से, हरियाणा से, राजस्थान से और इधर जम्मू एंड कश्मीर से शेयर किया करता है। वहीं पंजाब में जिलों की संख्या है टोटल तेईस, एक सौ सत्रह विधानसभा की सीटें हैं, लोकसभा में तेरह और राज्यसभा में यहाँ से सात सीटें जाती हैं। राजकीय पशु है ब्लैक बक, राजकीय पक्षी है उत्तरी गोशाक। पिछले कुछ दिनों में पंजाब से रिलेटेड क्वेश्चंस आए थे, उनका हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। पंजाब से देखो ये मेले से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो दो मेला तो सबसे पहले आप रिवाइज कर लीजिए। एक तो माघी मेला, ठीक है ना, माघी मेला, और एक अभी लोहड़ी मनाया गया, ठीक है, लोहड़ी। लोहड़ी आपको पता है पंजाब और हरियाणा में मकर संक्रांति के अवसर पर मनाते हैं। तो माघी मेला और लोहड़ी मेला ये दोनों भी आप याद रखेंगे। इसके अलावा चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम भी बदल करके भगत सिंह जी के नाम पर किया गया। भगत सिंह जी के नाम पर चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम किया गया। इसके लिए बहुत सालों से लड़ाइयां चल रही थी, मतलब पंजाब और हरियाणा के बीच में, कि कौन नाम चेंज करेगा, क्या रखा जाएगा। पंजाब ने चार बागवानी स्टेट भी स्थापित किया था, चार बागबानी बागबानी स्टेट भी स्थापित किया था, ठीक है। इसके अलावा अभी ऑस्ट्रेलिया में ये घोषणा हुई कि ऑस्ट्रेलियाई स्कूलों में पंजाबी भाषा पढ़ाई जाएगी, तो पंजाबी लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन भी आप याद रखेंगे, वो भी पंजाब से ही आप रिलेट कर सकते हो। और लास्ट जो है, पंजाब ने अभी हाल में school of eminence project launch किया है। क्या? School of eminence project launch किया है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने फिजी में सरदार पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया? तो दोस्तों केंद्रीय मंत्री एस जयशंकर जी, जो कि हैं विदेश मंत्री अपने, ये फिजी में गए हुए थे क्योंकि फिजी में था विश्व हिंदी सम्मेलन। अभी बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित किया गया, मैंने आपको कई बार बताया इसको पिछले दिनों में, ठीक है। तो वहां पर इन्होंने बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन के दौरान ही सरदार पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया है फिजी में, ठीक है। फिजी की राजधानी सुवा में, तो यहाँ पर आप देख पाओगे फिजी कैपिटल सुवा में इन्होंने वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति का अनावरण किया हुआ है। सरदार पटेल जी कौन थे? ये भारत के पहले गृह मंत्री थे और भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे, तो इनकी याद में प्रतिमा का अनावरण किया गया है। साथ ही साथ विदेश मंत्री एस जयशंकर जी ने वहां पर Pacific heads of state residence के सोलराइजेशन के लिए भारत द्वारा वित्त पोषित परियोजना भी शुरू की हुई है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस मंत्रालय ने M passport police app launch किया? तो एम पासपोर्ट पुलिस ऐप दोस्तों अभी लॉन्च किया गया है विदेश मंत्रालय के द्वारा। इससे पासपोर्ट को बनवाने में आसानी हो जाएगी। पहले पासपोर्ट बनवाने में लगता था पंद्रह दिन, क्योंकि उसमें मैक्सिमम टाइम टाइम चला जाता था पुलिस वेरिफिकेशन में।
अब वो पुलिस वेरिफिकेशन पाँच दिनों में ही कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई करोगे और पाँच दिनों में ही आपको आपका पासपोर्ट मिल जाएगा। ठीक है, तो इसकी प्रक्रिया भी बहुत ज़्यादा आसान कर दी गई है। इन सब के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल affairs ने अभी M passport police app launch किया है, जिससे पुलिस वेरिफिकेशन प्रक्रिया को आसान किया जा सके। जिनको जिनको पासपोर्ट बनवाना है वो इसकी वेबसाइट या पोर्टल पर जाएं, वहां पर अप्लाई कर दें। पाँच दिनों के ही अंदर उनको वेरिफिकेशन के लिए बुलवा लिया जाएगा। नज़दीकी जो वेरिफिकेशन सेंटर है वहां पर भी जा करके सारी चीज़ें कर देंगे। पाँच दिनों में ही वो सब कुछ बन करके मिल जाएगा पासपोर्ट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में भारतीय वायुसेना ने जैमर प्रूफ संचार के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म विकसित किया? तो इंडियन एयरफोर्स ने अभी जैमर प्रूफ कम्युनिकेशन के लिए वायु लिंक नाम से एक प्लेटफॉर्म डेवलप किया है। वायु लिंक प्लेटफॉर्म एक ऐसा प्लेटफॉर्म होगा जो इंडियन एयरफोर्स को बिना किसी इंटरप्शन के कम्युनिकेट कराएगा। ठीक है, किससे? वहां के बेस स्टेशन से। तो देखो होता क्या है, कभी-कभी जब मौसम खराब रहता है तो कम्युनिकेशन टूट जाता है बेस स्टेशन से, तो ऐसे में दिक्कत हो जाती है लैंडिंग में, और जब लैंडिंग में प्रॉब्लम होती है तो फिर क्रैश होने के भी चांसेस रहते हैं। अभी आपने देखा हम लोगों ने अपना सबसे प्रमुख जो आ, सबसे बड़ा सैन्य अधिकारी होता है CDS, chief of defence staff Bipin Rawat ji, जो कि भारत के पहले सीडीएस थे, उनको खोया था। उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था खराब मौसम की वजह से ही। तो खराब मौसम की वजह से कम्युनिकेशन ना टूट पाए, बेस स्टेशन से कम्युनिकेशन बना रह जाए, इसके लिए इंडियन एयरफोर्स ने डेवलप किया है एक टेक्नोलॉजी और वायु लिंक दिया है उसका नाम। ठीक है, वायु लिंक प्लेटफॉर्म। अच्छा, एक चीज और, कभी-कभी तो ये मौसम की वजह से होता है, कभी-कभी कोई और जो है, कोई और देश या कोई और ऐसे जो दूसरी ताकतें हैं वो इंटरप्ट कर देते हैं सिग्नल, वो जैमर लगा देते हैं, जैमर लगा देते हैं जिनसे उनका लिंक टूट जाता है उस वायुयान का या उस जो भी एयर व्हीकल्स होता है उसका लिंक टूट जाता है बेस स्टेशन से और फिर वो क्रैश हो सकता है। ऐसी भी चीजें होती हैं जैमर लगने के बाद। लेकिन ये जो वायु लिंक है ना, ये एंटी जैमर है, जैमर प्रूफ है। ठीक है, जैमर प्रूफ कम्युनिकेशन देगा, यानी जैमर अगर कोई लगाता है तो उससे भी इसको कोई असर नहीं पड़ेगा। जैमर बेसिकली होता क्या है, देखो आज मैं बता दे रहा हूं आपको, जिससे आगे कभी आए तो इसको रिपीट ना करना पड़े। तो देखो जैमर होता क्या है, आपने सुना भी होगा कि जैमर लगा है इसलिए कि यहाँ पर कोई सिग्नल नहीं पकड़ रहा है, या फिर आपने देखा होगा एग्जामिनेशन सेंटर में जब कोई बड़ा एग्जाम होता है, ठीक है, तब जैमर लगा दिया जाता है उस आसपास के स्कूल के पास में, जिससे लोग वहां पर चीटिंग ना कर पाए, नकल ना कर पाए, कॉल वगैरह कम जाती है या नेटवर्क बहुत अच्छे से नहीं पकड़ता है। इसके अलावा आप देखते हो जैसे पीएम मोदी का काफिला जा रहा होता है तो फिर एक गाड़ी जैमर के लिए जाती है वहां पर, उसमें बताते हैं कि जैमर लगा हुआ है। ऐसा क्यों किया जाता है?
ऐसा किया जाता है। देखो जैमर का काम क्या होता है कि क्योंकि जो भी कम्युनिकेशन होता है वो सभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स की वजह से होता है। अब वो जो सिग्नल्स भेजी जाती हैं, ठीक है, अगर कैसा हो कि वो जो सिग्नल भेजी जा रही हैं तो कोई एक ऐसा डिवाइस लगा दिया जाए जो वहां से जाने वाली सिग्नल्स को एब्जॉर्ब कर सके और दूसरी तरी से, तरह से भी तरफ से भी आने वाली सिग्नल को एब्जॉर्ब कर दे, या फिर ये जैमर कुछ ऐसे सिग्नल्स छोड़ दे जिनसे ये जो सिग्नल है वो इंटरप्ट हो जाए, बीच में टूट जाए, या फिर वो समझ ही ना पाए कि उसको जाना कहाँ है, भटक जाए, ठीक है। तो यही काम होता है जैमर का। तो यहाँ पर भी ऐसे ही जब जब कोई प्लेन या कोई विमान उड़ रहा होता है तो वो जो सिग्नल्स अपने भेजता है ना वहां के बेस स्टेशन की तरफ, तो जैमर अगर लगा रहता है तो वो उनको इंटरप्ट कर देता था, तो जिससे बेस स्टेशन से संपर्क टूट जाता था। और खराब मौसम में भी यही सेम सेम काम हो जाता है, मतलब अगर जैमर ना भी लगा हो तो ये काम खराब मौसम कर दिया करता है, तो लिंक टूटने के लिए। लेकिन अब वायु लिंक जो होगा ये भारतीय वायुसेना का जैमर प्रूफ संचार के लिए एक प्लेटफॉर्म होगा। I hope आपको समझ में आ गया। भारतीय वायुसेना इसके लिए नाविक का यूज करेगी। नाविक समझ लो एक वही है जैसे जीपीएस बनाया है अमेरिका वालों ने, ग्लोबल पोजिशनिंग पोजिशनिंग सिस्टम, ऐसे ही हम लोगों ने Indian regional navigation satellite system बनाया हुआ है, ठीक है। नाविक ये अपना खुद का है, तो अभी तो हम लोग के लिए यूज करने में ये काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन अभी मिलिट्री वगैरह यूज करना शुरू कर दी है। आगे बढ़ते हैं। किस कंपनी ने पेशेवर रचनाकारों के लिए सफायर रैपिड्स प्रोसेसर लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है इंटेल कंपनी ने। इंटेल कंपनी दोस्तों प्रोसेसर्स वगैरह लॉन्च करती ही है, आप लैपटॉप्स में भी देखते रहते हो और भी बहुत जगहों पर सुनते रहते हो इंटेल का प्रोसेसर लगा हुआ है। तो इंटेल ने अभी आगे बढ़ते हुए एक सफायर रैपिड्स नाम से प्रोफेसर प्रोसेसर लॉन्च किए हैं। प्रोसेसर क्या होता है? आपका जो कंप्यूटर जो प्रोसेस करता है ना, तो वो प्रोसेस करवाने के लिए जो चिप लगी होती है उसी को प्रोसेसर कहते हैं। बहुत ही आसान भाषा में आप ऐसे समझो, ठीक है। तो इंटेल ने अभी ज़ेऑन नाम से दो प्रोसेसर्स लॉन्च किए हैं और इन दोनों प्रोसेसर्स को ये सफायर रैपिड्स प्रोसेसर कह रहा है, मतलब इसका ये कोड नेम है सफायर रैपिड्स, और वैसे तो इसका टेक्निकल नाम है Xeon W three four zero zero और Xeon W two four zero zero. तो ये डेस्कटॉप वर्क स्टेशन प्रोसेसर है, ठीक है। खास करके ये डिजाइन किया गया है उनके लिए जो कलाकार टाइप के हैं, जो डिजाइनर हैं, जो इंजीनियर होते हैं, डेटा साइंटिस्ट होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए ये लॉन्च किया गया है खास तौर से, ठीक है। तो उनको अच्छे तरीके से ऐसी सुविधाएं देगा जो वो जिससे वो बढ़िया से वो आ, समझ लो पेंटिंग कर सकेंगे या डिजाइनिंग कर सकेंगे। इंजीनियर्स में भी जो सिविल इंजीनियर्स होते हैं उनको भी आर्किटेक्ट वगैरह बहुत सारी बनानी होती है, ठीक है, बिल्डिंग्स का या ब्रिजेस का डिजाइन करना होता है, तो उन सब में ये काम आएगा।
इंटेल की बात करें तो उन्नीस सौ अड़सठ में स्थापना हुई थी, कैलिफोर्निया यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है और इसके अध्यक्ष हैं ओमर इसराक, इसके सीईओ हैं पैट गिलसिंगर। क्लियर। अब इंपॉर्टेंट स्टैटिक gk का सेगमेंट देख लेते हैं, बीच में ही हम लोग रोजाना पढ़ते हैं। 130 क्वेश्चन हो चुके हैं, उन 130 क्वेश्चंस को मैं जल्द ही आपको प्रोवाइड कर दूंगा एक साथ टेलीग्राम ग्रुप पर अपने, ठीक है। टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप अगर आपने नहीं ज्वाइन किया उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर भी पीडीएफ भेज दी जाएगी, ठीक है। कोशिश करूंगा आज ही मैं डलवा दूं। पहला क्वेश्चन, आरबीआई ने राष्ट्रीयकरण के समय आरबीआई के गवर्नर कौन थे? तो आरबीआई का राष्ट्रीयकरण तो आपको पता है 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। तो उस टाइम पर आरबीआई के गवर्नर कौन थे? सीडी देशमुख। देखो क्वेश्चन घुमा करके थोड़ा सा पूछा है। अब तक आप कैसे याद करते आते थे कि पहले भारतीय गवर्नर कौन है, ठीक है, या पहले गवर्नर कौन है। तो पहले गवर्नर तो आप ओसबॉर्न स्मिथ को याद करते थे, पहले भारतीय गवर्नर सीडी देशमुख याद करते थे। यहाँ पर थोड़ा सा पूछ लिया राष्ट्रीयकरण के समय, तो आपको पता होना चाहिए राष्ट्रीयकरण कब हुआ, ठीक है। तो वह उस समय हुए कौन? सीडी देशमुख। नरसिम्हन समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में बैंकिंग सुधार से संबंधित ये समिति थी। विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस मनाया जाता है 23 अप्रैल को। द विंग्स ऑफ फायर नाम की बुक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी की पुस्तक है। लिंगराज मंदिर ये उड़ीसा का प्रमुख मंदिर है, उड़ीसा में पुरी जगन्नाथ मंदिर भी है, ठीक है, कोणार्क का सूर्य मंदिर भी है। झूम लोक नृत्य ये त्रिपुरा का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। और मैंगो सिटी ये भारत के मालदा शहर को कहा जाता है, मालदा शहर पड़ता है वेस्ट बंगाल में, ठीक है, वेस्ट बंगाल में। अच्छा एक चीज और, इसी शहर को कहा जाता है english बाजार, english बाजार भी कहा जाता है। मालदा का जो आम है ये दुनिया भर में फेमस है, दुनिया भर में एक्सपोर्ट भी होता है। म्यांमार की मुद्रा होती है बुर्मिस क्यात, या क्यात ही लिखा रहे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। म्यांमार में ही दोस्तों इसे गोल्डन पैगोडा वाला देश कहा जाता है, गोल्डन पैगोडा वाला देश कहा जाता है। और वहीं अगर ब्लैक पैगोडा पूछा जाए तो आप उड़ीसा में बताएंगे कोणार्क के मंदिर को कहा जाता है। दांतीवाड़ा बांध ये बनास नदी पर बना हुआ है, बनास नदी राजस्थान में नदी है, राजस्थान में नदी है, चंबल की सहायक नदी है ये, चंबल की सहायक नदी है। और चंबल खुद अपने आप में ये यमुना नदी की सहायक नदी है, ठीक है, यानी यमुना नदी से निकलती है या यमुना नदी से ही जुड़ती है चंबल नदी, और चंबल नदी से निकल करके बनास नदी निकलती है राजस्थान में, ठीक है। दांतीवाड़ा बांध उसी पर बना हुआ है। तेजपुर लीची किस राज्य का एक जीआई टैग उत्पाद है? असम का है। असम की तेजपुर लीची को जीआई टैग मिल चुका है। असम की एक शराब को भी मिला हुआ है, कोडमा शराब कहते हैं शायद, ठीक है, इसको भी जीआई टैग मिल चुका है। क्लियर दोस्तों, आप लोग के लिए ये जो कंटेंट लाया जाता है इसमें काफी ज्यादा मेहनत लगती है हमारी और हमारी टीम की, तो उनका मनोबल बढ़ाने के लिए आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो। आप लोग अगर लाइक कर देते हो ना तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ा रहता है। चैनल को अगर शेयर नहीं किए हो, सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, क्योंकि सब्सक्राइब अगर करे रहोगे तो अगले दिन की वीडियो आप तक अपने आप पहुंच जाएगी। ठीक, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में नियुक्त Ranjan Amba Jaguar Land Rover India के नए एमडी बने हैं।
वह किस कंपनी के उपाध्यक्ष हैं? तो अभी राजन अंबा को दोस्तों जैगुआर लैंड रोवर इंडिया का मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया है। ये टाटा मोटर्स के उपाध्यक्ष हैं, टाटा मोटर्स के उपाध्यक्ष, ठीक है। यहाँ पर इनको अपॉइंट किया गया है MD of Jaguar Land Rover India, ठीक है। टाटा की ही कंपनी है ये भी, जैगुआर भी टाटा ने एक्वायर कर ही लिया है। तो अब ये रोहित सूरी, सूरी की जगह पर 1 मार्च से अपना पद संभालेंगे। जनवरी 2023 में रोहित सूरी ने इस्तीफा दिया था और अब इनकी जगह पर राजन अंबा होंगे। ये 2008 से ही जुड़े हुए हैं कंपनी से। टाटा मोटर्स की बात करें तो 1945 में स्थापित हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर है और जेआरडी टाटा ने इनको स्थापित किया था टाटा मोटर्स को, और आज जो है इसके एमडी राजन अंबा बनाए गए हैं। अगला, हाल ही में किसने भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता पद से इस्तीफा दे दिया? तो एक स्टिंग ऑपरेशन हुआ और उस स्टिंग ऑपरेशन में इनका पूरा का पूरा समझ लो कि करियर तबाह हो गया। चेतन शर्मा, चेतन शर्मा जो कि चीफ सिलेक्टर थे बीसीसीआई के, या कहे एक प्रकार से कि भारतीय जो पुरुष के क्रिकेट टीम है उसमें, तो इनका स्टिंग ऑपरेशन हुआ, जी न्यूज वालों ने किया, और उसके बाद फिर ये इन्होंने बहुत सारी चीजें ऐसी बोल दी जो इनको नहीं बोलनी चाहिए थी बाहर, और उसके बाद इनको इस्तीफा देना पड़ गया। तो फिलहाल दूसरा ये अपना कार्यकाल सर्व कर रहे थे, अभी कुछ ही महीनों पहले इनको नियुक्त किया गया था दोबारा से, लेकिन अभी इन्होंने इस्तीफा दे दिया है, इनको इस्तीफा देना पड़ा है। बीसीसीआई के सचिव जय शाह को इन्होंने अपना इस्तीफा सौंप दिया है। अभी 5 सदस्यीय जो चयन समिति है, जो सिलेक्टर कमेटी है, उसमें 4 अन्य जो हैं उनमें एस शरत हैं, सुब्रतो बनर्जी हैं, सलील अंकोला हैं और शिव सुंदर हैं। वैसे इनकी वीडियो पड़ी हुई है यूट्यूब पर, आप सर्च करेंगे चेतन शर्मा स्टिंग ऑपरेशन करके वीडियो मिलेगी, आप सुन सकते हैं। आपको भी जानकारी होनी चाहिए कि वहां पर अंदर में क्या चलता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में व्हाइट सील द्वारा जारी ग्लोबल लेबर रेजिलियंस इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत दोस्तों इसमें है 65वें स्थान पर। अभी व्हाइट सील ने एक रैंकिंग जारी की है ग्लोबल लेबर रेजिलियंस इंडेक्स, जिसको हिंदी में हम लोग कहते हैं क्या, वैश्विक श्रम लचीलापन सूचकांक। तो इसमें टॉप पर रखा है इन्होंने डेनमार्क को, सेकंड पर स्विट्जरलैंड, थर्ड पर है जर्मनी, और भारत की रैंक है 65वीं, ठीक है, भारत 65वें स्थान पर है। इस इंडेक्स में अर्थव्यवस्था के रोजगार के अवसरों में कितना उतार चढ़ाव है, इनकी क्षमता, उनसे लड़ने की क्षमता, ये सभी मापी जाती है। तो जारी करता भी पूछा जाता है, तो याद रखिएगा व्हाइट सील्ड। जल्द ही आपको सूचकांक की एक नई फ्रेश वीडियो मिलने वाली है, जिसमें पिछले पिछले एक साल में जो भी सूचकांक आए हैं उनको हम लोग वहां पर एक अपडेटेड वीडियो करके लाएंगे आपके लिए, ठीक है। चलिए आगे, किस देश के खोजकर्ताओं ने हाल ही में भारत के पश्चिमी घाटों में बीटल की एक नई प्रजाति खोजी है?
देखो अभी न्यूजीलैंड के खोजकर्ताओं ने ना भारत के पश्चिमी घाटी में एक बीटल की नई प्रजाति खोजी है। बीटल क्या होता है ये भी हम लोग समझेंगे। आ, देखो कुछ इस प्रकार से होता है और बहुत ही इंटरेस्टिंग जीव ये होता है, ठीक है। इसका यूज बहुत ज्यादा होता है, अभी मैं बताऊंगा कहाँ पर यूज किया जाता है। तो यहाँ पर फिलहाल रो बीटल स्पीसीज जो है ये अभी वेस्टर्न घाट्स में इंडिया में खोजे गए हैं, रीडिस्कवर किए गए हैं 120 साल के बाद। द हिंदू का आर्टिकल आपके सामने है। अब देखो ये बीटल करता क्या है। जब पोस्टमार्टम होता है ना, पोस्टमार्टम में सबसे बड़ा जो अहम रोल निभाता है वो ये होता है कि अगर ये पता लग जाए कि मर्डर या फिर जो मृत्यु है वो कब हुआ, ठीक है, किस टाइम पर व्यक्ति की मृत्यु हुई, डेथ हुई, तो वो एग्जैक्टली पता लगाने के लिए ना जो साइंटिस्ट हैं, जो मेडिकल साइंटिस्ट हैं, वो यूज करते हैं बीटल का। आपको जानकर हैरानी होगी, ये जो जीव है ये एग्जैक्टली ये बता सकता है कि व्यक्ति मरा कब, कितना टाइम पहले उसकी डेथ हुई थी, तो इसका यूज किया जाता था। तो इसी की अभी बीटल की ही एक नई प्रजाति, मतलब इसी से मिलती मिलती जुलती इसी की फैमिली की एक नई प्रजाति खोजी गई है। नाम है अमोर्गस खानदेज। क्या नाम है? अमोर्गस खानदेज। तो इसे खोजा है न्यूजीलैंड के खोजकर्ताओं ने भारत के पश्चिमी घाटों में। अभी न्यूजीलैंड में एक जनरल जुटा जुटाक्सा नाम से एक वहां पर पेपर होता है, मैगजीन आती है, उसमें ये छपा था, ये रिसर्च जो थी। इसे केराटिन बीटल भी कहा जाता है, ठीक है। तो बीटल याद रखिएगा, बीटल यूज किया जाता है। ये आपसे साइंस के रूप में क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, जैसे साइंस अगर आप पूछा जाता है आपके एग्जाम में तो फिर उसमें से भी ये क्वेश्चन बन सकता है। हाल ही में महान भारतीय फुटबॉलर तुलसीदास बलराम का निधन हो गया। उन्हें किस प्रसिद्ध पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका था? तो तुलसीदास बलराम जी ये अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित थे। भारत के एक प्रसिद्ध फुटबॉलर थे और एशिया में एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने वाली, दो बार गोल्ड जीतने वाली टीम के ये हिस्सा रहे थे, ठीक है। 1951 से उन्नीस सौ बासठ तक इनका कैरियर रहा था। तो 56 से 60 के दौरान जब दो ओलंपिक हुआ उसमें भी ये भारत को प्रतिनिधित्व किए, रिप्रेजेंट किए। इसके अलावा उन्नीस सौ बासठ में जकार्ता में एशियाई खेलों में गोल्ड जीती थी भारतीय टीम, उसमें ये हिस्सा थे। तो अर्जुन पुरस्कार इनको उन्नीस सौ बासठ में ही मिला था। पश्चिम बंगाल सरकार ने अभी 2013 में इनको बंग विभूषण से भी सम्मानित किया था। तो इनका अभी हाल ही में हो गया है निधन। क्लियर? ये तो थे दोस्तों आज के दिन के टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लगी होगी और समझ में आई होगी। अगर वीडियो समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के पास। इसके अलावा कल जो मैंने आपसे बात किया था ब्लैक बॉक्स कौन से रंग का होता है, तो ये होता है नारंगी कलर का, यानी ऑरेंज कलर का। प्रसाद योजना का संबंध निम्न में से किससे है? मंदिर और तीर्थस्थलों से है। केंद्र सरकार की योजना है जो उनका पुनरुद्धार करती है, ठीक है। आज आपको क्या बताना है? आज आपको बताना है चीन का राष्ट्रीय खेल क्या होता है। इसके अलावा और भी जो राष्ट्रीय खेल आपको पता हो, कौन-कौन से देश के कौन-कौन से हैं, कल भी मैंने आपको कई सारे देशों के बारे में बताया था, तो आप जरूर लिखिएगा।
यूट्यूब की पेरेंट कंपनी कौन सी है? तो यूट्यूब की पेरेंट कंपनी आपको बताना है आज, कब खरीदा गया था, किसने खरीदा था, इसके अलावा फेसबुक किस किस चीज़ की पेरेंट कंपनी है, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट किस किस की पेरेंट कंपनी है, गूगल ने अभी हाल ही में कौन कौन से एक्विजिशन किए हैं, इससे रिलेटेड चीज़ें आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। इसकी क्विज और पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगी और आप इन सब का यूज़ कर सकते हो एप्लीकेशन से। और बाकी आप हमारे वीडियो कोर्सेज और eBooks वगैरह भी ले सकते हो mjt App पर, वहीं पर आपको सब कुछ मिल जाने वाला है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।